Hello students, welcome to Kota Pulse by Unacademy. तो my name is Tushar J Sahetya. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं एक टॉपिक पे जो जनरली बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो आज फिजिक्स का वो कोई टॉपिक नहीं है, it is a general problem that the students are facing और ईयर के इस टाइम पर ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। That is कि आ, हमारा होमवर्क काफ़ी सारा कई चैप्टर्स का छूट जाता है, एक बैकलॉग हमारा क्रिएट हो जाता है। तो बैकलॉग से कैसे बहुत आसान तरीके से लड़ा जाए, कैसे उसको कंप्लीट किया जाए और किस तरीके से आप बिना किसी बहुत ज़्यादा एफर्ट के उस टॉपिक को जो आपका छूटा हुआ है या जो आपका होमवर्क छूटा हुआ है वो कैसे हम लोग कंप्लीट करें। तो इसके लिए आ, एक बहुत सिंपल सा तरीका है which is called as divide and rule. ठीक है, तो जो अंग्रेज लोग आ, करते थे, है ना, डिवाइड एंड रूल वाला, तो वही काम आपको करना है। और कैसे करना है, सबसे पहले तो आपको इस तरीके से अपने एक कॉलम बना लेना है कि आपने फिजिक्स पहले इसलिए लिखा कि भाई मैं फिजिक्स ही पढ़ाता हूँ तो इसलिए बाय डिफॉल्ट फिजिक्स नाम पहले आता। तो तीन हमारे पास सब्जेक्ट हो गए आपके, physics, chemistry, math, and if you are a student of NEET तो आप बायोलॉजी भी लिख सकते हैं, बायोलॉजी, जूलॉजी, बॉटनी आप लिख सकते हैं। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ में आपको सबसे पहले ये देखना है कि क्या क्या चैप्टर्स आपको पढ़ाए गए। चैप्टर नंबर वन लिखिए, चैप्टर नंबर टू लिखिए, चैप्टर नंबर थ्री लिखिए, इस तरीके से आप पहले लिखिएगा। ठीक है, ऐसा ही मत करिएगा कि बहुत ज्यादा लिख दिया, स्टार्टिंग के तीन तीन चैप्टर्स को पहले कंसंट्रेट करिए। ठीक है, ज्यादा मत चले जाइएगा, है ना। ज्यादा जाने से क्या होगा, आपको एक बहुत भारी भरकम सा काम आपके सामने दिखाई देगा एंड आपका मन करेगा यार इसको कभी करेंगे, एक दिन बैठेंगे, उठाएंगे और करेंगे, और वो एक दिन कभी आपके जीवन में आएगा नहीं। ठीक है, तो इसीलिए तीन चैप्टर का नाम अपने सामने लिखिए, है ना, एंड इसी तरीके से तीन चैप्टर का नाम आप यहां पर लिखिए और इन तीन चैप्टर का नाम यहां पर लिखिए। अब इन चैप्टर का नाम लिख करके इनको थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, खत्म बात, हो गया काम हमारा। ठीक है, the next thing that you have to do is कि फिजिक्स में जैसे आप फिजिक्स की बात करते हैं तो आपने चैप्टर का नाम लिखा, let's say कि आप सेंटर ऑफ मास की बात कर रहे हैं। ठीक है, अब सेंटर ऑफ मास में मान लीजिए कि आपको कोटा में थे आप, आ, थोड़ा सा इस समय वायरल है, आपको वायरल हो गया, आपकी क्लास छूट गई, आपको डेंगू हो गया, आपकी क्लास छूट गई, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहला काम करिए, आप अपने नोट्स कलेक्ट करिए, अपने टीचर से बात करिए और उन नोट्स को एक बार कलेक्ट करके कॉपी करके टीचर से मिलिए। ठीक है, टीचर्स आपकी हेल्प करेंगे, बिल्कुल हेल्प करेंगे। फिर the second thing that you have to do is कि सबसे पहले आपकी जो ऑब्जेक्टिव एक्सरसाइज होती है उसको उठाइए। ठीक है, तो ऑब्जेक्टिव एक्सरसाइज में let's say आपके पास सेंटर ऑफ मास में you have 60 questions. अब 60 क्वेश्चंस देखने में लगता है कि यार ये मेरे कैसे कंप्लीट होंगे, बहुत काम है ये तो, तो मैं किस दिन बैठूंगा और ये 60 क्वेश्चन कंप्लीट करूंगा। तो इसके लिए एक बहुत सिंपल सा काम आपको करना है कि कभी भी ये 60 क्वेश्चन करने ही नहीं, हमें करने हैं कि भाई आज मेरे को सेंटर ऑफ मास के 5 सवाल करने हैं, 10 सवाल करने हैं, जितनी मेरी कैपेसिटी है। 60 का तो मेरे को सोचना ही नहीं है, क्योंकि जिस दिन मैंने 60 का सोचा, ये मान लीजिए कि आप कभी उस काम को कंप्लीट कर ही नहीं पाएंगे। And that is the main point जो आपको ध्यान रखना है कि कभी भी आप कोई भी बैकलॉग कंप्लीट करें, किसी भी टॉपिक का करें, तो हमेशा इस तरह से डिवाइड करें वर्क को कि हमारा दिमाग उसको प्रोक्रेस्टिनेट ना करे। मतलब एक आलस वाले फेज में आप ना चले जाएं कि यार ये करूंगा, किसी दिन बैठूंगा और एक साथ करूंगा, ये कभी नहीं होगा। अब मान लीजिए कि आपके इस पे 10 क्वेश्चन आप डेली उठाते हैं, ठीक है, तो 10 क्वेश्चन अगर आप उठाएंगे, how many days it will take? 6 days. 6 days मतलब 1 वीक, ठीक है। तो 1 वीक में आप एक अच्छा खासा amount of practice of centre of mass कर सकते हैं, ठीक है। फिर आप इसके पीवाईक्यू ले सकते हैं, जेईई मेंस वाली एक्सरसाइज जो होती है, है ना, सेम प्रोसेस आप वहां पे करिए, तो 10 दिन में आपका एक चैप्टर हो जाएगा। लेकिन अगर आप परेशान होते रहेंगे, इधर उधर भागते रहेंगे, तो कुछ नहीं होगा। 10 दिन तो हो सकता है कि आपको इस सिचुएशन में लग जाए कि यार मैं करने बैठूंगा और करूंगा, और हो सकता है 10 दिन निकल गए, सोचते सोचते निकल गए। तो सोचना कम है, उस पर एक्शन लेना है और किस तरीके से काम करना है, ये एक छोटा सा तरीका है कि हमेशा काम को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करिए। अगर आपने काम को ऐसे बल्क देखा, आपका काम कभी कंप्लीट नहीं होगा। Backlog will keep on piling up, वो बस बढ़ता जाएगा, कभी भी कम नहीं होगा। कम करना है तो आप आज से शुरू करिए और छोटे छोटे टारगेट्स रखिए, बस 5 सवाल, 5 सवाल, 5 सवाल, 5 करिए। और जैसे आपके 5 सवाल हो जाए, आपके 10 सवाल हो जाए, 15 सवाल हो गए, आपने 15 सवाल कर लिए 3 दिन में, आपको लगा कि यार 15 सवाल किए, मुझे 7-8 डाउट हो गए, कोई दिक्कत नहीं, आपने टॉपिक नहीं पढ़ा था, हो सकता है इतने डाउट आए, परेशान नहीं होना। 7-8 डाउट लेकर के अपने टीचर के पास जाइए, सर ये 7-8 डाउट है, मैंने इतना बैकलॉग किया, ये मेरी दिक्कत थी, है ना, एंड uh, 7-8 मेरे डाउट आ गए हैं, आप क्लियर कर दीजिए। एक टीचर आपको अगर 7-8 डाउट लेकर के बैठेगा, it will only take maximum to maximum 5 minutes, 6 minutes, 8 minutes, ठीक है। तो 5 से 8 मिनट में आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और आपको कुछ भी एक्स्ट्रा घर से दोबारा कोचिंग, डाउट काउंटर्स पे, इन पे बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना पड़ेगा। और जितना टाइम आप आने जाने में वेस्ट करते हैं, उतने में अगले 5 सवाल और कर लीजिए। तो बहुत आराम से आप कंप्लीट कर सकते हैं। The same process you will have to repeat in the chemistry and math, but first of all make a list and divide your work in small targets. Thank you.